दोस्तों, अगर आपको समुद्र के बीचों बीच एक छोटी सी नाव पर अकेले छोड़ दिया जाए तो आप क्या करेंगे? असल में ऐसा होने के चांसेस तो बहुत कम है, लेकिन आप सिर्फ इमेजिन कीजिए, आप अकेले उस नाव पर फंसे हैं और जहां तक आपकी नजर जा रही है वहां तक बस पानी ही पानी है। लेकिन इस पानी से आपकी प्यास नहीं बुझ सकती क्योंकि वो समुद्र का खारा पानी है। तो ऐसे में आप कितने दिन तक जी पाएंगे? एक दिन, दो दिन या फिर ज्यादा से ज्यादा 5 दिन। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि एक इंसान 133 दिनों तक समुद्र में अकेले जिंदा रहा था, जी हां, ये बिल्कुल सच है। ये कहानी है दूसरे विश्व युद्ध के समय की, जब एक इंसान को अपनी प्यास बुझाने के लिए खुद का पेशाब तक पीना पड़ा था। लेकिन उसकी जीने की जिद ऐसी थी कि विशाल और गहरा समंदर भी उसकी जान नहीं ले पाया। तो चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं अटलांटिक ओशन में फंसे इस कमाल के जिंदादिल शख्स की कहानी।
Factified. Facts on your face.
दोस्तों, वक्त था वर्ल्ड वॉर II का, जब विश्व की दो महाशक्तियां आपस में भिड़ गई और इस विश्व युद्ध का असर 1942 में समंदर में भी देखा गया, जिसने एक आम चीनी नागरिक poon lim के समंदर में किसी भी आम सफर को 133 दिनों वाले खौफनाक मंजर में बदल दिया। The German attack, October 1942। British merchant ship SS Ben Lomond अपने 6630 टन वजन के साथ केप टाउन से the Dutch Guyana के लिए निकल गया। उस समय शिप में 54 लोग सवार थे। इस सफर के दौरान इस ब्रिटिश मर्चेंट शिप पर अटलांटिक महासागर में जर्मन सबमरीन U-172 की नजर पड़ी और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वर्ल्ड वॉर II में ब्रिटेन और जर्मनी एक दूसरे के खिलाफ थे। ऐसे में जब जर्मन सबमरीन की नजर इस शिप पर पड़ी तो उन्होंने एक के बाद एक दो टॉर्पीडोज ब्रिटिश शिप पर दाग दिए, जिससे इंजन रूम के कई बॉयलर्स में एक साथ ब्लास्ट हुआ और देखते ही देखते शिप मिनटों में चकनाचूर हो गई। शिप में मौजूद 54 लोगों में से सिर्फ 6 लोग ही अटैक के बाद शिप से निकल पाए और उनमें से एक था 21 साल का poon lim, जो शिप में सेकंड स्टूवर्ड के पद पर था। अटैक के बाद वह सभी साथियों से अलग हो गया और अपनी जान बचाने के लिए उसने सिर्फ लाइफ जैकेट के साथ पानी में छलांग मार दी। करीब करीब 2 घंटे तक पानी में तैरने के बाद उसे लकड़ी की लाइफ बोट मिली जो उसी के शिप की थी। इस लाइफ बोट में खाना, पानी, फ्लेयर्स, मोमबत्ती और एक फ्लैश लाइट थी। इस लाइफ बोट से फिलहाल पून को राहत तो मिल गई, लेकिन आगे का रास्ता बहुत मुश्किल भरा था क्योंकि उस वक्त वो अमेज़न नदी से करीब 750 मील दूर था और धीरे धीरे लहर का बहाव उसे उस महासागर में और भी उलझाता जा रहा था। ऐसे में poon lim तक किसी भी तरह की मदद का पहुंचना बहुत मुश्किल था।
Survival in the ocean. वैसे दोस्तों अच्छी बात यह थी कि पून को पता था कि ऐसे कंडीशंस में सर्वाइव कैसे करना है, लेकिन यह सर्वाइवल कितना लंबा जाएगा इसका उसे भी अंदाजा नहीं था। इसीलिए उसने खुद को जिंदा रखने के लिए राफ्ट पर मौजूद रिसोर्सेज के जरिए ही सर्वाइवल इंप्रोवाइजेशन स्टार्ट कर दिया। सबसे पहले उसने कैनवस की मदद से शेल्टर बनाया ताकि वह तेज धूप से तो बच ही पाए, साथ ही रात को उसे गर्माहट से रिलीफ तो मिलता, लेकिन फिर ठंड इतनी बढ़ जाती कि वो कांपने लगता। कुछ इसी तरह कई दिन गुजरे और लगभग एक हफ्ते बाद उसने एक शिप देखा। मदद के लिए पून ने स्मोक जनरेट किया, लेकिन शिप ने उसे नोटिस ही नहीं किया। फिर उसने सोचा कि फ्लेयर का इस्तेमाल किया जाए, लेकिन उसे इस बात की जानकारी नहीं थी कि फ्लेयर का इस्तेमाल कैसे करते हैं। फिर भी वो ट्राई करता रहा और अंत में शिप ने फ्लेयर के सिग्नल को देख लिया और वो पास आने लगी। पून ने देखा कि 3 लोग उसे दूरबीन की मदद से देख रहे हैं, लेकिन फिर पास आती शिप ने बिना मदद किए अपना रास्ता मोड़ लिया। उन्हें शायद लगा कि पून सबमरीन अटैक का कोई ट्रैप है। इस वाकये के बाद पून ये समझ चुका था कि उसे अपनी जान अब खुद ही बचानी होगी और उस दिन से उसका रियल सर्वाइवल शुरू हो गया। हजारों मील फैले समंदर में एक महीने से भी ज्यादा वक्त गुजर चुका था और वहां के वातावरण के कारण उसके पूरे शरीर में दाने निकल आए थे। साथ ही अब पून के लिए प्यास भी एक बड़ी समस्या बनने लगी थी, क्योंकि पानी पूरी तरह से खत्म हो चुका था। लेकिन फिर बारिश हुई और उसने उसकी जान बचा ली। उसने अपने कैनवस के जरिए पानी को हार्वेस्ट कर लिया और वो खाने के लिए मछलियां भी पकड़ने लगा, जिसके लिए उसने अपने टॉर्च के स्प्रिंग की मदद से मछली पकड़ने के लिए हुक तैयार किया। और इन्हीं सब चीजों के सहारे महासागर में पून का डे टू डे सर्वाइवल चलता रहा। और उसके इस सर्वाइवल का सबसे बड़ा चैलेंज एक तूफान के रूप में आया, जिसने उसे हिलाकर रख दिया। उस मनहूस घड़ी में पून को डर था कि कहीं वह राफ्ट से दूर न हो जाए, इसीलिए उसने खुद को राफ्ट से बांध लिया। दोस्तों तूफान तो चला गया, लेकिन साथ ही पीने का पानी भी ले गया। डिहाइड्रेशन के डर से उसने अपनी प्यास बुझाने के लिए पेशाब तक पीना मुनासिब समझा। हफ्तों ऐसा चलता रहा और अब शरीर के साथ साथ उसके मुंह की भी हालत खराब होने लगी। उसमें अल्सर निकल आए। उस दौरान उसने 6 प्लेन के ग्रुप्स को स्पॉट किया, लेकिन मदद उनसे भी नहीं मिली। और देखते ही देखते उस छोटी सी राफ्ट पर पून के 3 महीने जिंदगी और मौत के बीच जूझते हुए निकल गए। Hope of rescue. फिर एक दिन फिशिंग के दौरान उसे पेड़ की एक लकड़ी तैरती हुई दिखी। साथ ही उसने पाया कि समुद्र का डार्क ब्लू वाटर अब धीरे धीरे लाइट ब्लू होने लगा है, यानी कि वह जमीन के नजदीक पहुंचने वाला है। महीनों बाद फिर से पून के जहन में रेस्क्यू होने की आस आने लगी और आखिरकार 5 अप्रैल 1943 को अटैक के पूरे 133 दिनों बाद पून को ब्राजील के सी कोस्ट से लगभग 10 मील पहले वहां के मछुआरों ने रेस्क्यू किया और हॉस्पिटल पहुंचाया।
दोस्तों, ये चीनी नागरिक इस पूरे सर्वाइवल के दौरान काफी कमजोर हो गया था और इसने करीब 14 किलो वजन खोया था, लेकिन फिर भी उसे कोई गंभीर समस्या नहीं हुई और हॉस्पिटल में करीब 45 दिन बिताने के बाद उसने दोबारा से अपनी नॉर्मल जिंदगी जीना शुरू कर दिया। देखते ही देखते ये कहानी पूरी दुनिया में फैल गई और वो न्यूज़पेपर्स का स्टार बन गया। फिर ब्रिटेन के किंग जॉर्ज VI ने उसे ब्रिटेन एम्पायर मेडल से नवाजा और रॉयल नेवी ने उसकी स्टोरी को मैनुअल ऑफ सर्वाइवल तकनीक में ऐड किया। दोस्तों, पून बाद में अमेरिका चला गया और सेनेटर वॉरेन मैग्नसन की मदद से उसे अमेरिकी नागरिकता मिल गई। दोस्तों, अटैक के दिन उस मर्चेंट शिप से कुल 6 लोग बचने के लिए महासागर में कूदे थे, लेकिन अकेला पून ही जिंदा बच पाया और बाकियों का कुछ पता ही नहीं चला। दोस्तों, शायद सच ही कहते हैं, अगर चाहे तो सब कुछ संभव है। पून की ये अमेजिंग स्टोरी देखकर आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा और अगर आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। मैं फिर लेकर आऊंगा ऐसी ही और मजेदार इंटरेस्टिंग वीडियोस। तब तक आप अपने चहेतों का ख्याल रखें, खुश रहें और वीडियो पूरी देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।